नमस्कार, आज के दिन IRCTC share में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है और यहाँ पर आप देख सकते हो इधर IRCTC share ने अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया था और उसके बाद इस शेयर में कंटिन्यूस गिरावट ही चल रही है और ये शेयर 20 परसेंट से भी ज़्यादा नेगेटिव में आ चुका है। तो आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ IRCTC share का टेक्निकल एनालिसिस और फिर हम देखेंगे कि क्या इस शेयर को अभी मैं बाय करूंगा या सेल करूंगा। साथ ही साथ हम दोस्तों इस शेयर के वैल्यूएशंस को भी देखेंगे और हम कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स को भी देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। This video is only for educational purpose, read the disclaimer carefully. तो आइए अब हम सबसे पहले इस शेयर के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने डेली बेसिस का टेक्निकल इंडिकेटर का चार्ट ओपन किया है। तो अगर हम इस शेयर में सपोर्ट की बात करें तो आप यहाँ पर देखो कि ये जो मैंने रेक्टेंगल बनाया है पर्पल कलर में, ये जो जोन है, ये जोन इस शेयर के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है, क्योंकि पहले इस शेयर ने इस जोन में यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद इस शेयर ने एक बार इधर सपोर्ट लिया था और जैसे इस शेयर ने ये सपोर्ट तोड़ा था उसके बाद इस शेयर में एक बहुत बड़ी गैप डाउन ओपनिंग भी देखने को मिली थी। और इस शेयर ने ये सपोर्ट कब तोड़ा था, जब इस शेयर में OFS आया था, ऑफर फॉर सेल देखने को मिला था। और दोस्तों अगर हम बात करें इधर भी आप देख सकते हो कि इस शेयर ने इधर भी एक बार सपोर्ट लिया और आज के दिन भी इस शेयर में लगातार गिरावट ही चल रही थी, पर जैसे इस शेयर का प्राइस अपने सपोर्ट के इधर आया उसके बाद इस शेयर में हमें गिरावट रुकते हुए देखने को मिली है। तो यहाँ पर 1580 का लेवल इस शेयर के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है कल के दिन के लिए। और आज की क्लोजिंग आप देख सकते हो 1582, मतलब अगर कल इस शेयर में थोड़ी भी गिरावट आती है तो ये शेयर अपना सपोर्ट को तोड़ के एक डाउनसाइड मूवमेंट दिखाएगा, जो कि इस शेयर के लिए एक बुरी बात रहेगी। और दोस्तों अगर ये शेयर सपोर्ट तोड़ देता है तो उसके बाद इस शेयर में बहुत बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। और जो अगला सपोर्ट है उसके बाद वो है 1522 रुपीज़ का लेवल। अगर हम इस शेयर में रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर एक जो बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है इस शेयर के लिए वो है ये वाला लेवल 1746 रुपीज़ का लेवल इस शेयर के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर हम इस शेयर का वैल्यूएशन देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस शेयर का भी जो करंट पी रेशियो है वो है 107.40 रुपीज़। तो ये शेयर अभी हाईली ओवर वैल्यूड है। और दोस्तों ये इतना हाई पी रेशियो क्यों आया, क्योंकि लॉकडाउन में इस शेयर का कुछ ज़्यादा इनकम ही नहीं था। लॉकडाउन के वक्त पे ट्रेन्स और रेलवेज बंद थे कम्प्लीटली, और उसके बाद जब अनलॉकडाउन हुआ तभी भी जो प्री कोविड लेवल्स के इनकम थे वो अचीव नहीं हो पाए थे, इसलिए इस शेयर में कुछ अर्निंग ही नहीं हुई, इसलिए इस शेयर का पी रेशियो बहुत बढ़ गया है। और दोस्तों अगर अभी हम न्यूज़ देखें तो हमें यही दिखने को मिलता है कि महाराष्ट्र, दिल्ली जैसे स्टेट्स और सिटीज़ में वापस से मिनी लॉकडाउन्स होने जा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर किसको सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा तो वो IRCTC जैसे शेयर को ही रहेगा। और दोस्तों अगर और एक लॉकडाउन होता है तो IRCTC का जो पी रेशियो है वो और भी बढ़ सकता है। इसलिए अगर हम वैल्यूएशन देखें तो वैल्यूएशन इस शेयर के हाईली ओवर वैल्यूड है। अगर हम इस शेयर का एक टेक्निकल इंडिकेटर देख लेते हैं जैसे कि आरएसआई, तो आरएसआई वैल्यू अभी 32 के नज़दीक में आ गया है। तो अगर इस शेयर में और गिरावट आती है तो ये आरएसआई वैल्यू ओवरसोल्ड जोन में चली जाएगी। आइए अब हम देख लेते हैं कि क्या मैं इस शेयर को बाय करूंगा या सेल करूंगा। तो दोस्तों मैं इस शेयर को अभी बाय नहीं करूंगा और उसके पीछे दो इम्पॉर्टेंट रीज़न है। फर्स्ट रीज़न है पी पी ई रेशियो। जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा कि इसका पी ई रेशियो भी हाईली ओवर वैल्यूड है। और जो सेकंड रीज़न है वो है कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन और इस शेयर में कंटिन्यूस गिरावट। हाँ दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो आज ही के दिन इस शेयर में एक बहुत ही बड़ा बेरिश बार जनरेट हुआ है। और यहाँ पर अगर हम इस शेयर का ट्रेंड देखें तो पिछले एक महीने से इस शेयर में लगातार गिरावट ही चल रही है। तो मैं इस शेयर में तभी एंट्री लूँगा जब इस शेयर में थोड़ा सा हमें ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिलेगा। और लॉन्ग टर्म की बात करें तो दोस्तों ये कंपनी तो अच्छी है, ये कंपनी की मोनोपोली भी है, क्योंकि रेलवेज की ट्रेन्स भले प्राइवेटाइज हो सकती है पर पूरा का पूरा रेलवेज प्राइवेटाइज नहीं हो सकता। इसलिए एक, एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये पूरा मोनोपोली वाला बिजनेस है। तो ये कंपनी तो अच्छी है पर दोस्तों कोविड नाइन्टीन का इस कंपनी पे बहुत इफेक्ट हुआ है और आगे भी हो सकता है। इसलिए जब तक कोविड सिचुएशंस इम्प्रूव नहीं रहेगी तब तक मैं इस शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री नहीं लूँगा। और शॉर्ट टर्म में जैसे कि मैंने कहा, जब तक इस शेयर में मुझे ट्रेंड रिवर्सल नहीं देखने को मिलता तब तक मैं इस शेयर में एंट्री नहीं लूँगा। और दोस्तों ये टोटली मेरे विचार है, आपके विचार मेरे से अलग रह सकते हैं। इस शेयर में मैं कोई भी बाइंग और सेलिंग की एडवाइस नहीं दे रहा। अगर आप कुछ भी डिसीजन लेते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइसर से पहले कंसल्ट करें। धन्यवाद।